हेलो फ्रेंड्स, आने वाली cricket worldcup में जो अक्टूबर से India में होगा, तो फिफ्टीन अक्टूबर India Pakistan match के ऊपर सबका नज़र है। अभी से माहौल गर्म हो रहा है, लेकिन इंडियन जो एक्स कैप्टन और ex bcci president sourav ganguly dada की नज़र India Pakistan match से ज़्यादा अलग एक मैच के ऊपर है। दादा ने बोला कि इंडिया पाकिस्तान जो worldcup में मैच होता है उसमें इंडिया कोई दिनों से लगातार जीत रहा है। तो सिर्फ दुबई में जो टी ट्वेंटी worldcup हुआ था उसमें पाकिस्तान ने इंडिया को हराया था, लेकिन अगर आप खेल का लेवल का बात करें तो दादा ने बोला इंडिया पाकिस्तान मैच से और एक मैच है, यानी उन्होंने बोला इंडिया ऑस्ट्रेलिया जो खेल होता है उसका जो मैच का जो परफॉर्मेंस का लेवल होता है, क्वालिटी होता है, वो इंडिया पाकिस्तान से भी ज़्यादा होता है। क्योंकि दादा ने बोला जी पाकिस्तान तो इंडिया वो जो अपना देश में जो खेलते हैं वो पट्टा विकेट में खेलते हैं, तो वो बैटर उधर से आराम से रन करते हैं, लेकिन वो जब इंडिया पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो वो प्रॉब्लम में आ जाते हैं। तो दादा ने बोला जाए इसलिए मुझे लगता है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों टीम का एकदम बैलेंस साइड है, उनका स्ट्रेंथ बहुत ही बैलेंस है, तो इन दोनों का बीच में जो मैच होगा वो इंडिया पाकिस्तान से ज़्यादा बेहतर मैच होगा। हम्म, तो दादा ने बोला जो भारत की मिट्टी में 2016 में टी ट्वेंटी जो worldcup हुआ था उसमें भारत पाकिस्तान खेला था और ईडन गार्डन्स में viratkohli ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था और भारत ने जीता था। तो आप तो फिफ्टीन अक्टूबर को गुजरात की जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है उसमें मुकाबला करेगा इंडिया और पाकिस्तान। तो पहले तो पाकिस्तान ने इंडिया में आके खेलने के लिए नाराज़ी था क्योंकि एशिया कप को लेकर एक प्रॉब्लम हुआ था, लेकिन icc ने उसका जो अपील था उसको नकारा है और अब वो पा-, पाकिस्तान इंडिया में आएगा और खेलेगा। और आप क्या सोचते हैं, क्या दादा की तरह India Australia match India Pakistan match से ज़्यादा महत्वपूर्ण है? तो मुझे कमेंट करके बताइए। और जो लोग चैनल में नया है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना, क्योंकि ऐसे ही cricket related videos, news, updates, analysis मैं लाता रहूँगा सबसे आगे सिर्फ आपके लिए। तो इंतज़ार करेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो stay happy, stay healthy, thank you.